हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। तो गाइस, सर्दी बहुत ज़्यादा है तो सर्दियों में साग बनाना तो बनता है। तो गाइस, सरसों का साग सर्दियों में ही बनाया जाता है। ये बहुत ही टेस्टी और गुणकारी है। सरसों का साग एक हेल्दी फ़ूड है तो इसे सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। तो गाइस, आज सरसों का साग बनाने जा रहे हैं। तो तो जैसे ही गाइस आप देख रहे हैं, मैंने सरसों के साग में सरसों, पालक, मेथी, धनिया और बथुआ, ये तीनों चारों चीज़ों को अच्छे से कट करके रख लिया है। और तो गाइस अब हम सरसों के साग को अच्छे से वॉश करेंगे छः सात बार वॉश करेंगे ताकि इसमें मिट्टी और गंदगी निकल जाए और ये पूरे अच्छे तरह से क्लीन हो जाए। और हम एक छलनी में डाल डाल के इसमें से पानी भी निकालते रहेंगे और बिल्कुल इसे ड्राई करके रखेंगे। और गाइस कढ़ाई में पानी रख दिया है, दो गिलास पानी रख दिया मैंने। और जो ये साग था बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है और पानी बॉईल हो चुका है। और इस बॉईल पानी में हम क्या है, साग को ऐड कर देंगे, सब चीज़ों को ऐड करते जाएँगे। तो गाइस आज हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बिल्कुल पंजाबी स्टाइल से साग बना रहे हैं, तो आप रेसिपी लास्ट तक ज़रूर देखें। तो गाइस जैसे ही साग थोड़ा सा पकता है तो हम लहसुन, काफ़ी सारा लहसुन को छिलका उतार के इसमें ऐड कर देंगे ताकि वो लहसुन भी इसके साथ ही पकता रहे। जैसे ही हम इसके साथ लहसुन डालने, लहसुन के साथ हम एक चम्मच नमक भी ऐड कर देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए, जल्दी पकेगा। और पकते हुए साग में हरी मिर्ची और लहसुन ऐड करने से टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो गाइस बिल्कुल मैश करके हम इसको ढक लगा देंगे। गाइस हम हरी मिर्च डालेंगे इसमें। हरी मिर्च को कट करके तीन चार हरी मिर्च लेंगे कट करके, और जो साग हमारा बॉईल हो रहा है उसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको कवर लगा देंगे। तो गाइस तड़का लगाने के लिए टमाटो, प्याज, हरी मिर्च और अदरक रेडी है। तो गाइस साग हमारा पक चुका है तो हम इसे मिक्सी में कर लेंगे अच्छे से ग्राइंड। ज़्यादा बिल्कुल मैश भी नहीं करना, थोड़ा खुरदरा रखेंगे ताकि इसका टेस्ट अच्छा लगे। तो गाइस साग हमारा बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है, रेडी हो गया है। तो अब हम तड़का लगा रहे हैं। सबसे पहले हरी मिर्च ऐड करेंगे और उसके बाद हम प्याज ऐड करेंगे। तो जब तक लाइट पिंक नहीं हो जाते तब तक हम प्याज और हरी मिर्च डाल के पकाते रहेंगे। और थोड़ा तड़का जब फ्राई हो जाएगा उसके बाद हम अदरक और टमाटो ऐड कर देंगे। तो गाइस तड़का हमारा पक चुका है तो इसमें अब टमाटो अदरक ऐड कर दिया। थोड़ा वो पकाने के बाद हम धनिया डालेंगे इसमें। तो गाइस तड़का हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे इसमें और धनिया ऐड कर देंगे और मिक्स करके अच्छे से पका के रख देंगे। तो अब हमने लिया है आटा। चपाती बनाने के लिए हमने मक्की का, बेसन और गेहूँ का तीनों आटों को हमने मिक्स कर लिया अच्छे से और थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें मिक्स करके अच्छे से और गूंद लेंगे। इस इस आटे को हम बिल्कुल नॉर्मल सा रखना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं करना और ज़्यादा ढीला भी नहीं रखना ताकि रोटी बहुत ही अच्छे से आए।
तो गाइज़ आप भी साग को इसी तरह बनाएं, बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनता है। आटा हमारा हो गया है रेडी, तो हमने कवर करके रख दिया है। तो 10 मिनट बाद हम चपाती बना रहे हैं। तो गाइज़ अब हमने रोटी बनाना कर दिया है स्टार्ट। तो जैसे कि साग हमारा रेडी हो चुका है। तो गाइज़ आप भी इसी तरह से साग बनाइए, साथ में तो टाइम भी आपका बचेगा और साथ में टेस्टी भी बनता है। लहसुन और हरी मिर्ची हमेशा आप पहले ऐड कीजिए और इससे क्या है जल्दी भी बनेगा और ये अच्छे से इसमें घुल भी जाएंगे। तो आप भी एक बार ज़रूर साग इसी तरह से ट्राई करें और बनाएं। और रोटी हमारी होगी है रेडी। तो देखिए बहुत ही अच्छी और सुंदर दिखाई दे रही है। जितनी ही ये अच्छी दिखाई दे रही है उतनी ही खाने में भी ये टेस्टी है। तो गाइस साग बनाते समय साग में जीरा और हल्दी कभी भी ऐड नहीं करना चाहिए, क्योंकि पंजाबी लोग जैसे ही साग बनाते हैं जो दो चीज़ें कभी भी ऐड नहीं करेंगे वो। और ज़्यादातर रेड मिर्ची भी नहीं डालते, ग्रीन मिर्ची ही अच्छी लगती है और उसी से ही टेस्ट ज़्यादा आता है। तो आप भी हरी मिर्च ही डाल के बनाइए, हरी मिर्च डालने से बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनेगा। गाइस सरसों का साग हो गया है रेडी खाने के लिए। तो आइए आप भी खाइए चपाती साग के साथ, खाना रेडी है। तो गाइज़ अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।